नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका telly tashan पर, जहां हम लेकर आते हैं आपके पसंदीदा टीवी शोज की ताज़ा अपडेट एंड हाइलाइट्स। आज हम बात करेंगे Kumkum Bhagya के एक बेहद इंटरेस्टिंग एपिसोड की, जहां पूर्वी और आरवी के रिश्ते में नया मोड़ आया है और खुशी की जलन की कहानी सामने आई है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस एपिसोड की शुरुआत होती है पूर्वी और आरवी के बीच की नजदीकियों से। आप जानते हैं कि पूर्वी ने आरवी को नेत्रा और मनीषा से बचाया है और तभी से उनकी दोस्ती और भी गहरी हो गई है। पूर्वी ने खुद को आरवी का रक्षक बना लिया है और वो हमेशा उसकी मदद करने के लिए तैयार रहती है। दूसरी ओर पूर्वी की बहन खुशी इस रिश्ते से काफी परेशान है। खुशी को लगता है कि आरवी की वजह से पूर्वी हमेशा परेशान रहती है और उसे हर बार किसी न किसी मुसीबत का सामना करना पड़ता है। पहले तो खुशी पूर्वी और आरवी की क्लास लेती है, लेकिन जब पूर्वी उसे समझाती है तो वो हमेशा आरवी का साथ देगी, तो खुशी का गुस्सा और भी बढ़ जाता है। जब पूर्वी और आरवी एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं तब पूर्वी आरवी से कहती है, क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है? मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूंगी। इस पर आरवी भी भावुक हो जाता है और दोनों के बीच गहरी भावनात्मक बातें होते हुए दिखाई देती हैं। ये दृश्य दर्शाता है कि कैसे पूर्वी और आरवी की दोस्ती अब प्यार में बदलने लगी है। खुशी जो पहले इस रिश्ते से खुश नहीं थी, अब इस भावुक सीन को देखकर चौंक जाती है। उसे एहसास होता है कि पूर्वी और आरवी के बीच की बात सिर्फ दोस्ती नहीं बल्कि कुछ और भी है। खुशी के लिए ये नया खुलासा और हमें देखने को मिलता है कि वो इस बदलती हुई स्थिति को कैसे संभालती है। अब खुशी के हाथ में मनीषा और नेत्रा के खिलाफ एक इम्पोर्टेंट सबूत लग जाता है। ये सबूत इतना बड़ा है कि इससे इन दोनों के गलत काम जल्द ही सामने आ जाएंगे। क्या खुशी इस सबूत के हेल्प से मनीषा और नेत्रा का असली चेहरा सबके सामने ला पाएगी? ये जानने के लिए हमें अगले एपिसोड का इंतजार करना पड़ेगा। इस एपिसोड में हमें दिखाया गया कि कैसे एक रिश्ते में प्यार और जलन दोनों एक साथ चलते हैं। पूर्वी की आरवी के प्रति भावनाएं और खुशी की जलन की कहानी ने इस एपिसोड को और भी दिलचस्प बना दिया है। तो दोस्तों, आपको इस एपिसोड के बारे में क्या लगता है? क्या खुशी को समझ में आएगा कि पूर्वी और आरवी के बीच कुछ खास है? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।